है गगन और स्वागत है आपका मेरे YouTube channel GK trick with Desi Tarika में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ कुछ चिकित्सा विज्ञान संबंधित खोजें। दोस्तों, ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और हर किसी एग्जाम में एक या दो क्वेश्चन इसमें से आराम से आ जाते हैं। तो चलते हैं, करते हैं इस वीडियो को शुरू। दोस्तों, सबसे पहले आता है डायबिटीज़। डायबिटीज़ की खोज किसने की थी? बैटिंग ने की थी। दोस्तों, डायबिटीज़ समझते हैं होता क्या है। दोस्तों, इस बीमारी में जो व्यक्ति का शुगर या फिर जो ग्लूकोज लेवल होता है वो बढ़ जाता है और आदमी को बार-बार पेशाब आना तथा तेज प्यास लगना, वजन बढ़ जाना, थकान महसूस होना और अगर कोई चोट वगैरह या घाव वगैरह लग जाता है तो जल्दी ठीक न होना, ये सभी क्या होते हैं, डायबिटीज़ के लक्षण होते हैं। दोस्तों, अब इसको करते हैं थोड़ा ट्रिक से याद, यानी कि डायबिटीज़ हो गई है एक भाई को, यानी कि अब इसको ठीक कैसे करेंगे, यानी कि बीट, बीट कर, यानी कि बीट माने होता है दोस्तों पीटना। तो दोस्तों इस बीमारी को केवल पीट कर ठीक किया जाएगा और कैसे, वो भी बैट के द्वारा, बैट, बैटिंग। जब हम बैटिंग करेंगे अच्छे से तो दोस्तों ये बीमारी अपने आप ही ठीक हो जाएगी। दोस्तों अगला आता है आरएनए, यानी कि राइबोज न्यूक्लिक एसिड तथा डीएनए यानी कि डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड। दोस्तों आरएनए की खोज की थी जेम्स वॉटसन तथा आर्थर अर्ग ने तथा डीएनए की खोज की थी वॉटसन तथा क्रिक। दोस्तों डीएनए का सबको पता है कि वॉटसन तथा क्रिक ने की थी, लेकिन ये दोस्तों इन्होंने इसका आणविक मॉडल दिया था, यानी कि आणविक संरचना बताई थी डीएनए की। लेकिन दोस्तों अठारह सौ उनहत्तर में फ्रेडरिक माइकल ने पहले ही इन इसकी खोज कर चुकी थी और इन्होंने इसका नाम दिया था न्यूक्लिन। तथा दोस्तों उसके बाद अल्बर्ट कोसल ने भी इनकी खोज की थी और इन्होंने इसका नाम न्यूक्लिन की जगह न्यूक्लिक एसिड दिया था, जिस वजह से इनको 1910 में नोबेल प्राइज मिला था। उसके बाद दोस्तों वॉटसन तथा क्रिक ने उन्नीस सौ इक्यावन में डीएनए की आणविक संरचना दी थी और इनको उन्नीस सौ बासठ में नोबेल पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। तो दोस्तों इसको देखते हैं आरएनए को कैसे याद करते हैं। राना, राना दोस्तों इस राना बनाएंगे इससे, राना यानी कि आपने गाना सुना होगा, राणा जी माफ करना, है ना, गलती हमारे से हो गई। तो दोस्तों राणा जी है ये, यानी कि अमरीश पुरी। तो इनके पास कुछ लोग आते रहते हैं अपनी समस्याएं लेकर, यानी कि एक बार इनके दरबार में जेम्स आता है, किसके लिए, इसका जो बेटा होता है वो काम का नहीं होता, तो ये कहते हैं राणा जी हमारे बेटे की आप वाट लगा दीजिए, शायद उसको कुछ बुद्धि आ जाए और वो हमारी सेवा वगैरह करने लगे। तो दोस्तों बस ऐसे ही इसको याद करेंगे।
दोस्तों अगला आता है गर्भ निरोधक गोली यानी कि पिनकस। दोस्तों आपको पता होगा कुछ लड़कियां होती है टाइम से पहले ही माँ बन जाती है, यानी कि जैसे आपने अभी महाभारत में भी देखा होगा जो कुंती माता थी समय से पहले ही उनको गर्भ हो गया था, यानी सूतपुत कर्ण के नाम से जानते हैं जिसको आप। तो दोस्तों कुछ लड़कियां होती हैं जो ऐसे काम करती हैं लेकिन वे अपने गर्भ को छिपाना चाहती है, यानी कि किसी को पता ना चले, ठीक है। तो वे क्या करती हैं, वे अपने पेट पर कसकर पिन चुभा लेती हैं जिससे उनका गर्भ नष्ट हो जाता है। ठीक है दोस्तों। दोस्तों ये ट्रिक केवल और केवल आपको याद दिलाने के लिए है, जिससे कि आप लंबे समय तक इसको याद रख सकें। सो प्लीज़ आप इसको पर्सनली तो बिल्कुल भी ना लें। चलते हैं अगला, रक्त ट्रांसफ्यूज़न यानी कि ब्लड ट्रांसफ्यूज़न। इसकी है दोस्तों कार्ल लैंडस्टीनर। इसका दोस्तों मैंने आपको पहले भी बताया था, यानी कि एक आदमी को क्या है, यानी सन को, बेटे को अपना ब्लड चेंज करवाना है तो वो डॉक्टर के पास क्या जाता है और डॉक्टर बोलता है उसको, बेटा आप संडे नहीं मंडे को आना, यानी कि कल को आना आप। तो वो लड़का अगले दिन पहुंचता है डॉक्टर साहब के पास, तो डॉक्टर साहब कहते हैं बेटा लैंड, ज़मीन पे लेट जाओ आप और बस ये बता दीजिए कि आप स्त्री का नर चढ़, स्त्री का चढ़ाना है ब्लड या फिर नर का, यानी कि मैन का चाहिए है या वुमेन का। ठीक है दोस्तों, अगला आता है हैजा और टीबी का टीका। दोस्तों इसकी खोज की थी रॉबर्ट कोच ने। दोस्तों ये ऐसी बीमारी है, बहुत ही घातक बीमारी है। तो दोस्तों जैसे टीबी हो गया, टीबी यानी कि टेलीविज़न। तो दोस्तों इसमें होता क्या है, अब डॉक्टर ठीक नहीं करते इस चीज़, इस बीमारी को, तो डॉक्टरों ने अपने लिए एक रोबोट का इंतजाम किया है और रोबोट ही इन बीमारियों का अब इलाज कर रहे हैं। तो दोस्तों इसको बस ऐसे ही याद करेंगे कि हैजा तथा टीबी को कौन ठीक करेगा, रोबोट ठीक करेंगे। अगला आता है दोस्तों मलेरिया के कीटाणु, यानी कि एक लड़की है रिया और उसको क्या हो जाता है, मलेरिया हो जाता है किसी कीट के काटने से। तो जैसे ही उसको मलेरिया होता है तो वो रोना स्टार्ट कर देती है। उसकी मम्मी कहती है कि बेटा रिया रो मत तू, बोले मलेरिया का इलाज है और तू जल्दी ही ठीक हो जाएगी। तो बस रोना बंद कर देती है वो तुरंत। दोस्तों अगला आता है टाइफाइड के कीटाणु। इसकी खोज की थी ईवर्थ ने।
यानी कि वह हटा देंगे इसका तो बन जाएगा अर्थ, अर्थ यानी कि जमीन। तो दोस्तों कुछ लोग होते हैं जो टाई, टाई यानी कि जो गले में पहनते हैं, फाइड यानी कि फाइट से यानी कि फाइट, फाइट यानी कि लड़ना। दोस्तों कुछ लोग लोग होते हैं जो जमीन पर लड़ते हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो रिंग में लड़ते हैं। तो ये वाले जो है ना, ये वाले जो है जमीन पर लड़ते हैं, अर्थ पर। अगला आता है दोस्तों पेचिस एवं प्लेग के कीटाणु। तो दोस्तों होता क्या है, बारिश हो रही होती है, आपको पता होगा कल भी बारिश हुई थी। तो एक लड़का प्ले यानी कि प्ले करता है, क्रिकेट वगैरह खेलता है यानी कि बारिश के अंदर, तो उसके पैर चीसने लगते हैं। पे चीस यानी कि पे मतलब पैर। दोस्तों देसी भाषा में पे को बोलते हैं पैर, यानी कि कहते हैं ना पाँव दुख रहे मेरे तो आज। तो दोस्तों अपनी मम्मी को जाके बताता है ये लड़का कि मम्मी मेरे को ना पैर दुख रहे हैं। तो इसकी मम्मी कहती है तू खेल के भी तो फील्ड में आया है, वहाँ पे किसी ने काट लिया होगा कीट वगैरह में, तू जा रहा होगा ना जैसे जा रहा हो, मतलब तू जा रहा होगा आसपास को और कोई सा कीट तेरे को काट लिया होगा आके, इस वजह से तेरे पैर चीस रहे हैं। दोस्तों अगला आता है चेचक का टीका यानी कि एडवर्ड जेनर, ये दोस्तों सभी को पता होता है। अगला आता है दोस्तों बीसीजी का टीका यानी कि यूरिन कामेटे। दोस्तों बीसीजी से बनाएंगे बच्चे, बीसीजी यानी बच्चे, बच्चे, ठीक है ना। तो आपको पता होगा दोस्तों जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं वे कहीं पर भी सूसू कर देते हैं और वे ये नहीं देखते कि मतलब कहाँ पर करनी है सूसू कहाँ पे नहीं, क्योंकि इतना ज्ञान नहीं होता। तो कभी वे बेड की चादर गंदी कर देते हैं, कभी मैट, मैट यानी कि चटाई, चटाई पर यूरिन कर देते हैं। तो जहाँ पे मन हुआ उनका वहीं पे यूरिन कर दिया। दोस्तों अगला आता है काला जार। दोस्तों इसकी ट्रिक हमने आपको पहले भी बता चुकी है, यानी कि काला, काला लड़का है, क्या है वो जार है, यानी कि लड़कियों के पीछे घूमता रहता है इधर उधर। तो दोस्तों लेकिन कहता क्या है, बोला मैं भाई पंडित की औलाद हूँ, ब्रह्मचारी हूँ, मैं तो लड़कियों से कोसों दूर रहता हूँ, है ना, और काम ऐसे करता है ये काला जार, ठीक है। तो दोस्तों अगला आता है हृदय प्रत्यारोपण, यानी कि जो हार्ट ट्रांसप्लांट है सबसे पहले किसने किया था, वो किया था दोस्तों क्रिश्चियन बर्नार्ड। दोस्तों जो हृदय प्रत्यारोपण किया था वो क्रिश्चियन बर्नार्ड ने किया था, लेकिन अपने इंडिया में जो सबसे पहले हार्ट ट्रांसप्लांट किया था उस वक्त थे के के वेणुगोपाल।
दोस्तों अगला आता है बेरी बेरी रोग की चिकित्सा, यानी कि इनके हैं आइजकमैन। दोस्तों कुछ आदमी ऐसे होते हैं जिनको कुछ बीमारी होती है एक दूसरे के पड़ोसी के घर में ताका झांकी करने की, तो एक आदमी यानी कि मैन होते हैं और वे क्या करते हैं, बेरी बेरी यानी कि बार बार दूसरे के घर में आई आई जाते हैं, जक जक यानी कि झक मारने के लिए आते रहते हैं। झक मारना यानी कि ऐसे ही बेफालतू में फिजूल में अपना टाइम वेस्ट करने को बोलते हैं दोस्तों झक मारना कहते हैं ना। तो यहाँ झक मारने के लिए क्या आया है यहाँ पे, ठीक है दोस्तों। तो यानी कि कुछ आदमी होते हैं जो बार बार आते जाते हैं झक मारने के लिए। दोस्तों अगला आता है डीडीटी, यानी कि इसकी खोज की थी डॉक्टर पॉल मूलर ने। दोस्तों डी से बनाएंगे डॉक्टर, और डॉक्टर यानी कि डॉक्टर कौन से, पॉल मूलर। अगला आता है दोस्तों अल्ट्रा किरणों से चिकित्सा। दोस्तों किरण नाम की लड़की है। तो दोस्तों आपने देखा होगा जैसे स्कूल वगैरह या कॉलेजेस वगैरह में हमारी आदत क्या होती है कि लड़कियों को छेड़ते रहते हैं, उन्हें तंग करते रहते हैं। जैसे लड़कियां आगे बैठी हुई है और हम उनसे पीछे से कभी चौक मार रहे हैं फेंक कर, और कभी पेन मार रहे हैं, कभी कुछ कर रहे हैं। तो दोस्तों ऐसे ही किरण नाम की लड़की है, तो इसको एक आदमी होता है और वो क्या करता है, पीछे से पेन फेंक के मारते रहता है, यानी कि उसको छेड़ता रहता है, परेशान करता है, ठीक है दोस्तों। अगला आता है जेनेटिक कोड, इसकी की थी किसने, हरगोविंद खुराना ने। दोस्तों आपको पता होगा कि अभी कोरोना चला हुआ है, तो हमारे ये जैन साहब हैं, जैन जो तो जो जैन धर्म के लोग होते हैं, तो उनमें से ही एक हमारे यहाँ पे रहते हैं जैन साहब, यानी कि हमारे टीचर हैं, यानी कि डॉक्टर हैं। तो दोस्तों उन्होंने क्या किया है, एक ऐसा टीका लगा रहे हैं वो अपने घर पे, टीक टीक लगा रहे हैं, यानी कि टीका लगा रहे हैं, ताकि जो कोरोना वायरस है वो हमसे दूर ही रहे। तो इनका लड़का है गोविंद, तो वो जो है हर किसी को जाके घर घर यानी कि अनाउंसमेंट कर रहा है कि जल्दी से जैन साहब के घर जाइए और टीका लगवाइए, यानी कि आना, खुद आना जल्दी से, आपको फिर कोरोना बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है दोस्तों। अगला आता है हाइड्रोफोबिया, यानी कि इस हाइड्रोफोबिया का इलाज यानी कि लुइस पास्चर ने किया था। इसका दोस्तों सभी को पता होता है, लेकिन आपको बता देता हूँ जो हाइड्रोफोबिया बीमारी होती है, इसमें आदमी का जो शरीर होता है यानी कि उसको पानी से डर लगने लगता है और उसको भ्रम हो जाता है, यानी कि अपने होश खो देता है। और दोस्तों ये बीमारी क्या होती है, जानवरों से इंसान में होती है।
और ये किस चीज़ से होती है? या रेबीज से होती है दोस्तों बीमारी। दोस्तों अगला आता है सल्फा ड्रग्स, यानी कि सल्फा, यानी कि सल्फा, सल्फास की गोली होती है ना दोस्तों, वो क्या होती है, बड़ी ही घातक होती है। अगर आप उसको चाट भी लेंगे, यानी कि जीभ से टेस्ट भी कर लेंगे, तो क्या होगा, आपकी तुरंत मौत हो जाएगी। तो दोस्तों होता क्या है, एक लड़का होता है, यानी कि सल्फा ड्रग्स, यानी कि वो ड्रग्स लेता है, तो जैसे ही वो ड्रग्स लेता है ना, तो उसको हर चीज़ दो दो दिखाई देती है। जैसे आपने देखा होगा कोई सुल्फा, गांजा वगैरह, चरस वगैरह करते हैं, तो उनको लेने के बाद में उन्हें या तो हंसी आ जाएगी, या फिर हंसते ही रहेंगे, या फिर रो रोते हैं तो फिर रोते ही चले जाते हैं। तो ऐसा ही इस लड़के के साथ होता है, ये सल्फास ले लेता है और इसको हर चीज़ क्या दो दो दिखाई देती है, यानी कि ये घर में ही लेता है अपने, और इसकी माँ आ जाती है, यानी कि मम्मी आ जाती है, तो मम्मी भी इसको कैसी दिखाई देगी फिर, दो, यानी कि दो दो दिखाई देंगी। दोस्तों अगला आता है सिफालिस का इलाज, यानी कि डॉक्टर पॉल हैलिस ने किया था। सिफिलिस यानी सीफा, सीफा। तो दोस्तों सीफा से बनाएंगे हम सीखा। सीखा नाम की एक लड़की है, ठीक है, उसको क्या है, फालिस मार गया। यानी कि दोस्तों जब किसी लड़की वगैरह को या फिर किसी आदमी को फालिस मार जाता है तो दोस्तों उसका आधा शरीर या फिर पूरा शरीर ऐंठ जाता है, यानी कि मुड़ जाता है थोड़ा, और उसका काम करना बंद देता है शरीर, यानी कि शरीर में उसके काम करने की क्षमता नहीं होती। तो फिर दोस्तों उसकी शादी कैसे होएगी, है ना, तो उसको पालेगा कौन? पालना पालना बड़ा मुश्किल हो जाता है अगर किसी लड़की को फालिस जाए या फिर लड़की को। तो दोस्तों कुछ ऐसी संस्था बनाई गई है, तो एक आदमी सलाह देता है कि हिल्स, हिल्स यानी पहाड़ी, यानी पहाड़ी के पीछे एक ऐसी संस्था है जो ऐसे बच्चों को या फिर आदमियों का इलाज करती है और उन्हें अपने घर में रखती है। तो दोस्तों कैसी लगी आपको ये वीडियो? अगर अच्छी लगी हो तो please like share and comment ज़रूर कीजिएगा, और हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you for watching this video.